महादे किस प्रकार से मागंगा नदी में डूबकी लगाने के वाद बावशनात के चरणों में गंगा जल को अर्पित किया जाता है और यही उस पूरी आस्था का एक पड़ाओ का एक बड़ा केंदर होता है खुद प्रधान मंत्री नहिंदर बोदी आस्था की डूबकी लगाने के लिए मागंगा में मौजूद है मागंगा को आत्वसाथ करना उनके चरणों में जाना श्री चरणों का आशीरवात लेना और यह एक पूरी विदी विधान का अपने आप में एक बड़ा संगम के तोर पर देखा जाता इससे पहले भी हमने देखा था जब प्रियाग राज में महाकुम का एजन हुआ था प्रधान मंत्री ने वहाँ पर भी आस्था की डूबकी का आनन लिया था वहाँ पर उसका आशीरवाद लिया था और अब काशी विष्णात के दरवार में वहाँ पहुशने से पहले मागंगा में जाकर डूबकी लगाना पूरी आस्था के साथ में पूरे भक्ती के साथ में रीती रिवाज के साथ में और यहाँ पर भगवान शूर को नमन करना और उनको नमन करते हुए जल अर्पित करना और साथी साथ वहाँ पर आप तस्वीरों में साफ तोर पर देख सकते हैं प्रधान मंत्री की आस्ता साफ तौर से जलकती है वो एक विश्वास साफ तौर से जलकता है जो यहां का विदिविधान है उसको नमन करने का जो भाव है वो साफ तौर पर जलकता है और गंगा आज इस प्रकार से निर्मल हो चकी है कि आप वहां पर डुपकी लगा सकते हैं प्रदान मंत्री हातों में कलश लिये हुए हैं मागंगा को पुष्व अर्पित करते हुए उन्होंने डुपकी लगाई इसके साथ मंत्रोचार के माध्यम से अपने इस पूजा माध्यम को भाव को दर्शाते हुए और निश्चित तोर से भगवान सूर को तरपन करते हुए पुष्व अर्पित करते हुए और वहाँ पर उनके हाथ में जो कलर अगाई